हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल, बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत ही ज़्यादा यम्मी chocolate Truffle Cake की रेसिपी लेकर आई हूँ। दिखने में जितना सुंदर लग रहा है, खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी है, बनाना बहुत ही आसान है। इसमें हमने मैदे का यूज़ भी नहीं किया है, सिंपल गेहूँ के आटे से इसको बनाकर तैयार किया है। इसके लिए आपको ओवन की भी ज़रूरत नहीं है, ना ही बटर की, ना ही कंडेंस मिल्क की। बहुत ही सिंपल सी चीज़ों के साथ बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस आसान और मज़ेदार सी रेसिपी को। इसके लिए मैंने यहाँ मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें डाला मैंने आधा कप फिटा हुआ दही, आधा कप से थोड़ा सा कम इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। आप कोई भी अनफ्लेवर ऑयल यूज़ कर सकते हैं या फिर मेल्टेड घी या बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ हम इसमें डालेंगे एक कप और लगभग टू टेबल स्पून इसमें डालेंगे हम पाउडर शुगर। सिंपल चीनी को मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर लीजिए, पाउडर शुगर तैयार हो जाएगी। इसी के साथ इसमें हम डालेंगे लगभग हमें वन टीस्पून इसमें डाला है वनीला एसेंस, या फिर आप chocolate एसेंस का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इसमें कॉफ़ी पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब सभी वेट इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स करेंगे। जितना अच्छे से आपको मिक्स करना है उतना अच्छे से आप इस टाइम पे कर लीजिए। इतना मिक्स करना है कि चीनी अच्छे से घुल जाए, कोई भी लम्स वगैरह नहीं रहने चाहिए। इसके बाद इसके ऊपर एक चलनी रखेंगे, इसमें डालेंगे दो कप गेहूँ का आटा। ये वही गेहूँ का आटा है जिससे हम रोज़ में रोटियाँ बनाते हैं। इसके बाद मैंने तीन टेबल स्पून भर के डाला कोको पाउडर। अब इसमें हम डालेंगे one fourth cup milk powder. अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर ऐड करें, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है।
अब इसमें
Two teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda डालेंगे। अच्छे से सभी चीज़ों को छान लेंगे। छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इससे ड्राई इंग्रेडिएंट अच्छे से मिक्स भी हो जाते हैं और स्पॉन्ज बहुत ही जालीदार और सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। तो ड्राई इंग्रेडिएंट को ज़रूर से छान कर यूज़ में लें। इसके बाद अच्छे से इसको मिक्स करेंगे तो एक ही डायरेक्शन में आपको मिक्स करना है, ओवर मिक्सिंग नहीं करनी है। और इसमें पानी ऐड करते जाएं। आप चाहें तो दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा आप रूम टेम्परेचर का पानी इसमें डालते जाएं और अच्छे से मिक्स करते जाएं। तो एक ही डायरेक्शन में आप देख सकते हैं मैं चला रही हूँ। अपोजिट डायरेक्शन में आपको नहीं चलाना है। स्पेचुला या विस्कर जो भी आप इस्तेमाल ले रहे हो, नहीं तो केक राइज नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से बैटर बन चुका है। रिबन कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए।
तो आप
बैटर के अकॉर्डिंग थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड करते जाएं और इस तरीके की कंसिस्टेंसी आप बैटर की रखें। बिल्कुल आप देख सकते हैं आटे का जो बैटर है थोड़ा सा तिखी होता है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करें, नहीं तो केक नीचे से बैठ जाएगा। आप ध्यान रखें इस बात का। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट बैटर तैयार हो चुका है। मैंने ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी ऐड किया है थोड़ा थोड़ा और इस तरीके का रिबन कंसिस्टेंसी वाला बैटर मैंने तैयार कर लिया है। अब लास्ट में इसमें हम ऐड करेंगे विनेगर। तो यहाँ मैंने वन टेबल स्पून विनेगर ऐड कर दिया है। आप चाहें तो वन टेबल स्पून यहाँ नींबू का इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक्स्ट्रा स्पॉन्जी बनेगा इससे, इसलिए मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको ग्रीस केक टिन में हम डाल देंगे। केक टिन में मैंने पहले से ही बटर पेपर डालकर रखा हुआ है।
अगर आपके पास
बटर पेपर नहीं है तो सिंपल ऑयल से ग्रीस करने के बाद मैदा से डस्टिंग कर सकते हैं। अच्छे से टैप करेंगे केक टिन को ताकि एयर बबल निकल जाए। इसके बाद इसको प्रीहीटेड कढ़ाई में रख देंगे। मैंने पहले ही एक स्टैंड डाल के रखा हुआ है और पाँच मिनट तक मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर प्रीहीट कर लिया था। पहले ही ये काम आपको पहले ही करके रखना है, विनेगर डालने से पहले ही। इसके बाद केक टिन को बहुत ही सावधानी से रख देंगे और इसको कवर करके रख देंगे बिल्कुल अच्छे से।
और इसे हमें लगभग 40 मिनट तक बेक करना है तो डिपेंड करेगा गैस की फ्लेम पर। तो एक बार आप 35 मिनट बाद ज़रूर चेक कर लें।
मुझे इस
केक को बेक करने में 40 मिनट लग गए थे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पर आपको बेक करना है। केक को ध्यान रखें, कोई भी भारी चीज़ रख दे ताकि एयर बिल्कुल भी बाहर ना निकले। अब मैंने यहाँ ली है चॉकलेट तो मैंने यहाँ लगभग 400 ग्राम chocolate ले ली है। 200 ग्राम मिल्क कंपाउंड और 200 ग्राम डार्क कंपाउंड दोनों को मिक्स करके लिया है। आप कोई भी एक ले सकते हैं अपनी पसंद से। इसके बाद इसमें हम डालेंगे आधा कप से कम दूध। तो हमें लगभग आधा कप से थोड़ा सा कम दूध इसमें ऐड करना है और इसको डायरेक्ट गैस की फ्लेम पर, स्लो फ्लेम पर हमें इसे लगातार चलाते हुए इसका गनाश बनाना है। तो आपको ध्यान रखना है गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो रखें और लगातार चलाते रहें, क्योंकि चॉकलेट बहुत ही जल्दी तले में लग जाती है, बहुत ही जल्दी जल जाती है, तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो आप ध्यान रखें इस बात का, या फिर आप डबल बॉयलर मेथड से भी काम कर सकते हैं, बट ये ज़्यादा आसान है, इससे आप फटाफट गनाश बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आपको लगातार चलाना है और आप देख सकते हैं चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, बहुत ही शाइनी और बहुत ही स्मूथ गनाश बन चुका है। आपको इसमें कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है और आप देख सकते हैं शाइन कितनी अच्छी आई है इसमें। तो मैंने ये गनाश बनाते हुए एक गलती हुई है मुझसे, आगे जाके आपको मैं बताऊंगी कि मुझसे क्या गलती हुई है। तो इसको बिल्कुल ठंडा होने देंगे, ठंडा होने के बाद ही हम यूज़ में ही लेंगे। तो इसको किसी भी बर्तन में आप निकाल लें, फ्रिज में रख दें।
और इसे
लगभग हमें दो घंटे तक इसको फ्रिज में रखना है थिक होने के लिए। और इस तरफ आप देख सकते हैं केक भी अच्छे से बेक हो चुका है। मैंने इसको फोर्टी मिनट बाद चेक किया तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से बेक लग रहा है। टूथपिक डाल कर देखेंगे तो बिल्कुल क्लीन आ रही है, इसका मतलब परफेक्ट बेक हो चुका है। मैंने एक बार पैंतीस मिनट बाद पहले भी चेक किया था, लेकिन तब थोड़ा सा कच्चा था, तो मैंने इसे पाँच मिनट और बेक किया है। तो इसको निकाल लेते हैं, इसको बिल्कुल ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ही हम इसको डिमोल्ड करेंगे। तो ठंडा होने के लिए आप किसी भी कपड़े से केक टिन को ढक दें। तो आप देख सकते हैं लगभग एक घंटा हो चुका है। एक घंटे बाद अच्छे से केक टिन ठंडा हो चुका है। साइड को इस तरीके से नाइफ से अलग कर लेंगे। इसके बाद इसको पलट देंगे। तो आप देख सकते हैं साइड इसने ऑलरेडी रिमूव कर दी है। बहुत ही अच्छा केक बेक हुआ है फ्रेंड्स, कोई कह ही नहीं सकता कि हमने ये आटे से बनाया है। बहुत ही स्पॉन्जी बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही जालीदार बना है। अंदर से मैं टेक्सचर बताऊंगी जब इसकी लेयर करूंगी। तो सबसे पहले इसकी टॉप लेयर को थोड़ा थोड़ा रिमूव कर लेंगे। इससे क्या है, केक का जो लेवल है वो बिल्कुल इक्वल हो जाएगा और शुगर सिरप भी अच्छे से सोक करेगा। तो मैंने नाइफ से अच्छे से ऊपर वाली जो लेयर है उसको ट्रिम कर दिया है। अब इसकी हम तीन लेयर करेंगे। तो नाइफ से इस तरीके से निशान लगा ले। निशान लगाने के बाद आपको थ्रेड से कट करना है। इस थ्रेड से कट करने से क्या होगा, बिल्कुल इक्वल आपकी लेयर कटेगी, बहुत ही कम क्रम्स निकलेंगे और बहुत ही इवनली कटेगी। तो अगर आप बिगनर्स हैं तो आप थ्रेड से ही लेयर को कट करें।
तो चाकू से
निशान लगाने के बाद उन निशानों में थ्रेड को फंसा ले और अपोजिट साइड में खींच ले, तो इस तरीके की लेयर कट कर तैयार हो जाएगी। अब ये देख सकते हैं आप गनाश भी थोड़ा सा थिक हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये गलती हुई मुझसे कि मैंने जो गनाश है उसमें थोड़ा सा दूध ज़्यादा ऐड कर लिया था। तो आपको ध्यान रखना है कि दूध आपको बहुत ही कम ऐड करना है। बाद में अगर आपका गनाश गाढ़ा हो जाए ज़्यादा तो आप ऐड कर सकते हैं, बट आप दूध की क्वांटिटी को पहले कम रखें, क्योंकि हम chocolate Truffle Cake बना रहे हैं तो Truffle Cake के लिए गनाश है वो थोड़ा थिक हमें चाहिए होता है। बट मुझसे थोड़ा सा पतला हो गया था, बट कोई बात नहीं, हम एडजस्ट करेंगे कैसे।
तो इसको हम सोक करेंगे अच्छे से फ़र्स्ट लेयर को। तो फ़र्स्ट लेयर को सोक करने से पहले मैंने क्या किया, थोड़ा सा गनाश लगाया है प्लेट पे और उसके बाद फ़र्स्ट लेयर रखिए ताकि स्टिक रहे, इधर से उधर ना फिसले।
तो फ्रेंड्स, ये केक मैं घर के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने यहाँ केक बोर्ड का इस्तेमाल नहीं किया है। मैंने यहाँ सिंपल प्लेट में ही इसको बनाया है और आप देख सकते हैं गनाश भी थोड़ा पतला ही हुआ है। तो आपको ध्यान रखना है, अगर आप ऑर्डर के लिए बना रहे हैं तो गनाश थोड़ा सा थिक लें, इसके बाद उसको अच्छे से बीट करके आप यूज़ में ले सकते हैं। बट ये मैं घर के लिए बना रही हूँ, इसलिए थोड़ी सी गड़बड़ इसमें चल जाएगी। तो मैंने अच्छे से गनाश इसके ऊपर फैला दिया है। इसके ऊपर मैंने फिर से सेकंड लेयर लगाई, इसको भी अच्छे से सॉक किया है। इसके बाद फिर से मैंने लगाई इसके ऊपर चॉकलेट गनाश। तो बहुत सारा गनाश मैंने लगाया है क्योंकि chocolate Truffle Cake बना रहे हैं। अच्छे से इसको फैला देंगे इस तरीके से, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये ट्रफल थोड़ा सा पतला है, इसलिए इसको फैलाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन आप ध्यान रखें, जब भी आप गाढ़ा गनाश बनाएं या गाढ़ा ट्रफल बनाएं तब आप स्पैचुला को गर्म पानी में डिप करके अच्छे से पोंछ के उसके बाद आप उसको फैलाएंगे अगर ट्रफल को, तो बहुत ही आसानी से वो फैल जाएगा। थोड़े थोड़े साइड में भी मैं इस तरीके से ट्रफल लगाती जा रही हूँ। अच्छे से लगाने के बाद मैंने इसके ऊपर तीसरी लेयर रख दी है। तीसरी लेयर रखने के बाद इसको भी अच्छे से सोकिंग करेंगे।
तो फ्रेंड्स, ये स्पॉन्ज की सबसे लास्ट वाली लेयर है, ये बॉटम वाली लेयर है जिसको हमने टॉप पे रखा है ताकि हमें जो ऊपर का सरफेस है वो बिल्कुल प्लेन मिल सके। तो आप ये ट्रिक ज़रूर अपनाएं, जब भी आप केक की आइसिंग करें तो सबसे नीचे वाली जो लेयर होती है केक की उसको सबसे टॉप पे रखें, तो इससे बिल्कुल इक्वल आपका जो केक है वो तैयार होगा। तो अच्छे से आप देख सकते हैं सोकिंग करने के बाद मैंने इसके ऊपर लगा दिया है गनाश। ढेर सारा गनाश लगाने के बाद साइड में भी मैं लगाती जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, एक कोटिंग मैं अभी कर लूँगी। कोटिंग करने के बाद अच्छे से इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे हम। लगभग हमें आधे से एक घंटे के लिए इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रखना है क्रम कोटिंग करने के बाद। तो फ्रेंड्स, मैंने इसकी क्रम कोटिंग कर ली है। अब इसको फ्रिज में सेट होने के लिए रख देते हैं ताकि जो भी ये गनाश है वो अच्छे से सेट हो जाए और हम सेकेंड लेयर बहुत ही आसानी से इसके ऊपर लगा सकें। तो आप देख सकते हैं ये मैंने कुछ गार्निशिंग बनाई है, मोल्ड में बनाई है, ये कैसे बनाई है मैं लास्ट में आपको बता दूंगी, तो आप वीडियो को स्किप बिना किए पूरा एंड तक वॉच ज़रूर करना। तो इस गार्निशिंग के ऊपर थोड़ा सा मैं गोल्ड डस्ट लगा रही हूँ क्योंकि गोल्ड और ब्लैक केक हम बनाने वाले हैं। तो इसके ऊपर मैंने गोल्ड डस्ट अच्छे से इस तरीके से फिंगर से ही लगा दिया। आप चाहें तो ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अच्छे से आप देख सकते हैं गोल्ड वाली गार्निशिंग हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। इसी तरीके से हम सभी जो गार्निशिंग हमने बनाई है उनके ऊपर हम गोल्ड डस्ट इस तरीके से लगा लेंगे। तो मैंने कुछ लेटर्स भी बनाए हैं, मोल्ड में ही बनाए हैं, इनको भी डार्क कंपाउंड और मिल्क कंपाउंड chocolate को मिलाकर मैंने ये बनाए हैं और इनको ऊपर भी अच्छे से मैंने डस्टिंग कर दी है फिंगर से ही, आप देख सकते हैं। तो ये गोल्ड जो गार्निशिंग है हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। और फ्रेंड्स, मैंने फ्रिज से केक को निकालने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा गनाश फिर से अप्लाई कर दिया था। इसके बाद मैं यहाँ गोल्ड से बनाई हुई गार्निशिंग लगा रही हूँ। तो ये केक मैंने अपने हस्बैंड के बर्थडे के लिए बनाया था,
तो उसी हिसाब से मैं इसको
डेकोरेट कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा तामझाम मैंने इस केक में नहीं किया है, बहुत ही सिंपल सा रखा है, बट टेस्ट में बहुत ही अमेजिंग बना था। और लुक में तो आप देख ही सकते हैं कितना ब्यूटीफुल हमारा केक लग रहा है, जबकि हमारा गनाश बहुत ही पतला हो गया था। तो आपको ध्यान रखना है, बस थोड़ा सा गनाश आप थिक बनाएंगे, थोड़ा सा ट्रफल थिक बनाएंगे तो केक में जो फिनिशिंग है वो बहुत ही अच्छे से आएगी।
तो मैंने ऊपर भी हार्ट लगा दिए हैं, एक नीचे लगा दिया है, थोड़े से मैंने गोल्डन बॉल्स इसके ऊपर लगा दिए हैं। अब मैंने यहाँ थोड़ी सी शुगर ली है, सिंपल चीनी है ये, इसकी मैं थोड़ी सी गोल्ड डस्ट मैंने डाल दी है, अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है और ये हमारी जो गोल्डन वाली शुगर है वो बनकर तैयार हो चुकी है। ये बहुत ही एक्सपेंसिव आती है मार्केट में और आप इसे घर में बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो बॉटम पर थोड़ी थोड़ी मैंने ये शुगर डाल दी है और आप देख सकते हैं ये है हमारे केक का फाइनल लुक। कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब फटाफट से जो ये गार्निशिंग हमने लगाई है उनको भी बनाना देख लेते हैं। तो मैंने यहाँ chocolate को मेल्ट कर लिया है, मिल्क कंपाउंड डार्क कंपाउंड दोनों को मैंने मिक्स करके लिया है। और इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है आपको, आपको इसको सिंपल मेल्ट कर लेना है डबल बॉयलर मेथड से। इसके बाद पाइपिंग बैग में मैंने डाल के छोटा सा कट लगाया है और इस तरीके के मैंने मोल्ड लिए हैं, सिलिकॉन मोल्ड है ये। ये बहुत ही आसानी से आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे, मैंने भी ये ऑनलाइन ही मंगाए हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके से इनमें फिल करना है, थोड़ा सा कट लगाकर। पाइपिंग बैग से थोड़ा सा काम आसान हो जाता है, कोई भी मशीन नहीं होता है काम और बहुत ही क्लीन काम होता है, इसलिए मैं हमेशा पाइपिंग बैग में भर के ही गार्निशिंग का काम करती हूँ। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मोल्ड में आपको फिल कर लेना है, अच्छे से टैप करते हुए जाना है। अच्छे से टैप करने के बाद आपको फ्रिज में इसको सेट होने के लिए रख देना है लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और आप देख सकते हैं इस तरीके का हार्ट मोल्ड भी आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा ऑनलाइन। इसमें मैंने अच्छे से फिल किया है और अच्छे से फ्रिज में मैंने सेट होने के लिए रख दिया था और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी गार्निशिंग बनकर तैयार हो चुकी है।
तो फ्रेंड्स इस तरीके से अगर आप कुछ मोल्ड मंगा के रखेंगे तो झटपट आपका काम हो जाएगा और बहुत ही प्यारी सी डेकोरेशन हमारी बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये कुछ मैंने बनाकर रखे हुए हैं, आधे इनको स्टोर करूँगी और आधे केक में यूज़ कर लिए हैं। देख सकते हैं केक हमारा बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल बनकर तैयार हुआ है। तो I hope video पसंद आया हो, पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। और ये है मेरे हस्बैंड की केक कटिंग की वीडियो, I hope आपको पसंद आएगी। और थोड़ा सा भी पसंद आया हो, केक वीडियो यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसा लगा। और इसी तरह की आसान और इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आपके साथ और भी लाने वाली हूँ, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं इस तरह के आसान वीडियो में, तब तक।